ये पावर कौन सी है वो तो पता नहीं, लेकिन परम पूजनीय दद्दा जी श्री पंडित देव प्रभाकर जी शास्त्री जी, मुझे पहली बार सौभाग्य मिला था 2002 में इस पावन पवित्र भूमि पर जो है वो माघ मेले में आने का मौका मिला। फिर अर्ध कुंभ, कुंभ और बीच में लगातार एक आध बार जब इधर अगर कभी नहीं हुए तो अलग बात है, अदरवाइज को, कोशिश क्या कि मतलब सौभाग्यशाली रहा हूँ कि लगभग हर साल मुझे इस पावन पवित्र भूमि के आ, के ऊपर माथा रखने का मौका मिलता है और मैं इसका बहुत एंजॉय करता हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये पावर जिस क्या क्या स्रोत क्या है वो तो बता पाना शब्दों के माध्यम से बड़ा मुश्किल है, लेकिन जहाँ पे एक नहीं हज़ारों संगम हो, हज़ारों मिलन हो, हज़ारों डुबकियाँ एक साथ हों, हज़ारों चिड़ियाँ एक साथ हों, हज़ारों विचारधाराएँ एक साथ हों, हज़ारों विचार एक साथ हों, इसके बारे में कितना बोलूँ, चार घंटे भी बोलूँ तो कम है। और इस पावन पवित्र भूमि से जब दद्दा जी के श्री मुख से हमेशा एक नारा निकलता था कि धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, सब सर्व समाज की जय हो, पूरे संसार की जय हो, पूरे देश की, दुनिया की, हर हर किचन की जय हो दद्दा जी के। और इस बात का पूरा प्रयागराज गवाह है कि पिछले पंद्रह बीस साल से जब 2020 में पूज्य दद्दा जी ब्रह्मलीन हुए तो एक बार थोड़ा सा मन कांपा कि अब ये नारे लगाने का मौका इस मंच पे कैसे मिलेगा, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ और दद्दा जी की कृपा जितना भी नतमस्तक हूँ कम है कि हमारे परम पूजनीय बड़े भैया, हमारे अग्रज जो दद्दा जी के ज्येष्ठ पुत्र हैं श्री अनिल शास्त्री जी, उनके सानिध्य में जो है पूज्य दद्दा जी के विचारों का काफिला, उनके दिशाओं का काफिला, उनके जो कर्म थे दद्दा जी के कि कोई भी आता था, चाहे वो किसी भी, चाहे नेता हो, चाहे अभिनेता हो, चाहे उद्योगपति हो, चाहे वो समाज के किसी भी तबके का आदमी हो, अरे बेटा आपने शिवलिंग बनाए, तो शिवलिंग बनाने का जो दद्दा, चाहे प्रयागराज से कोई आए तो तुरंत, चाहे कोई एडमिनिस्ट्रेशन से आए, कहीं से भी आए, तो दद्दा जी अब श्री अपने श्री मुख से हमेशा उसको कि बेटा ग्यारह शिवलिंग बना के जाना। तो बोल तो ऐसा लगता है कि हमारी ज़िंदगी में विचारों की या हमारे व्यापार की या व्यवहार की, आचरण की, व्यवहार की जो भी लकीरें डिज़ाइन की हैं, वो पिछले 20-22 साल में जो पूज्य दद्दा के दिशा निर्देशन में काम कर, जो है एक धर्म करने का मौका मिला, एक सम, सर्व समाज के लिए जीवन देखने का मौका मिला, मानवता के प्रति मौका मिला और जिसमें विश्व के कल्याण के नारों का की गूंज देखी। तो आज मैं बहुत खुश हूँ और बधाई देता हूँ अपने पूरे दद्दा शिष्य मंडल के परिवार, गुरु परिवार के, कि पूज्य बड़े भैया श्री अनिल शास्त्री जी ने आज जैसे अपने श्री मुख से घोषणा की, बहुत खुशी हो रही है कि हम लोग ये माघ मेला में शिवलिंग निर्माण का तो मज़ा ले रहे हैं, लेकिन विश्व कल्याण हेतु अगले महाकुंभ में जो है हम लोग सवा करोड़ पार्थिव शिवलिंग निर्माण महारुद्र यज्ञ के रूप में एक सौ श्री एक सौ आठ पुराण के माध्यम से, जैसा कि पूज्य बड़े भैया ने आपके चैनल के माध्यम से बताया, हम बहुत गदगद हैं और पूरे अपने देश और दुनिया के सारे गुरु भाइयों से ये प्रार्थना करते हैं कि इस बार महाकुंभ हो और महाकुंभ की शान जिस तरीके से पूज्य दद्दा के महाशिवलिंग निर्माण से होती है और पूरे प्रयागराज की पावन पवित्र भूमि पर धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, उस महाकुंभ में गूंजे तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगेगा। और इसके लिए बस हम पे भी कृपा बनी रहे ताकि मैं इसका एक पात्र होके और अपनी सहभागिता निभा सकूं। और पूरे प्रयागराज के माघ मेला में आए हुए सभी श्रद्धालुओं को हृदय से नमन करता हूं, सभी संतों को नमन करता हूं, सारे प्रशासन को प्रणाम करता हूं और पानी पिलाने वाले से लेके पानी देने वाले तक सबके अपने अपने जो सहयोग हैं उनको सबको नमन करते हुए इस काफिले को देख के बहुत खुश हूँ और यहाँ आने का सौभाग्य मिला। और आज दद्दा शिष्य मंडल परिवार में बड़े भैया के सानिध्य में बैठे हुए आप लोगों के साथ में बैठने का मौका मिला। धन्यवाद।
एक और बहुत अहम आपके सामने ही मौनी अमावस्या का स्नान पर्व भी है और आप भी यहाँ जब आते हैं तो एकदम आस्था में एकदम खो जाते हैं, तल्लीन हो जाते हैं।
जी।
देखा गया है कि आप लंबे समय से आते रहे और पूरी आस्था और पूरे विश्वास के साथ यहाँ गंगा की रेती में, उसी रेती में मिल जाते हैं। तो किस तरीके से मौनी अमावस्या को आप देखते हैं? बहुत महत्वपूर्ण स्नान पर्व।
जैसा कि देखिए बड़े भैया ने मौनी अमावस्या के बारे में बहुत विस्तार से आपको बताया और मैं इसमें मैं हमेशा जो है मुझे इसका ये मालूम है कि मौन व्रत करके जो जो जिस अमावस्या पे कोई स्नान करता है तो उसके अंदर अंतर मन की बहुत सारी चीज़ों से खुद के प्रश्नों के उत्तर स्वयं में मिल जाते हैं। मैं इसमें बस इससे ज़्यादा कुछ जानता नहीं हूँ, मैं भी श्रद्धा से जो है डुबकी लगाता हूँ, क्योंकि हमारे दद्दा जी हमेशा बोलते थे कि बीज आप ज़मीन में कैसे भी डालो, आपको पता हो या ना पता हो, जब आप बढ़िया से खेती करके और श्रद्धा से खेती को नमन करके उसमें बीज डालते हो, उल्टा सीधा जैसा भी पड़ता है, लेकिन उसका अंकुर ऊपर की तरफ ही फूटता है। तो बस इससे ज़्यादा मैं सोचना भी नहीं चाहता कि इससे क्या-क्या फ़ायदे हैं, लेकिन मौनी अमावस्या में नहाने वाले जिसने भी इसमें नहाया है, हमेशा कुछ ना कुछ दाल में नमक की तरह कोई सुख पाया है। मैंने भी कई बार पाया है, लेकिन शब्दों के माध्यम से बता पाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। और इसके लिए भैया, बड़े भैया जैसे विद्वान, यही इनकी इनकी जिम्मेदारी रहे, वही काफ़ी है।